Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम retrieve sysval command के कुछ और वैल्यूज़ को डिस्कस करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ प्रोग्राम क्रिएट किया हुआ है। सबसे पहले तो आपको कुछ वेरिएबल डिक्लेयर करने होंगे जिसमें हम वैल्यू स्टोर करेंगे जो हमारे को रिट्रीव होगी सिसवेल कमांड से। ठीक है, इसका डिक्लेरेशन टाइप और डिक्लेरेशन लेंथ आप IBM के ऑफिशियल वेबसाइट से रेफर करके वहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कौन सा वैल्यू किस लेंथ का होना चाहिए और क्या उसका डेटा टाइप होना चाहिए। ठीक है, जैसे आप वेरिएबल डिक्लेयर कर देते हो, जैसे अभी हमने यहाँ पे ये किया, तीनों वेरिएबल्स हमारे करेक्टर कैरेक्टर टाइप के हैं और इसमें 900 लेंथ रखी है फर्स्ट में, इसमें वन और इसमें वन। ठीक है, तो इस तरह से आप ये डिक्लेयर करोगे। डिक्लेयर करने के बाद में आपको RTVSYSVAL command use करना है, तो उसके लिए सिंपल लिखोगे R T V sysval F four. F four लेने के बाद में आप इस इस कमांड के ऊपर रख के आप प्रेस करोगे एफ फोर, यहाँ आपको ये स्क्रीन मिलेगा जहाँ पे आपको दो इनपुट देना है। पहला इनपुट जो सिस्टम से वैल्यू आपको रिट्रीव करनी है और दूसरा इनपुट वो जिसमें आप वैल्यू को स्टोर करना चाहते हो। ठीक है, तो हम देखते हैं कि कौन सी वैल्यू आज हम यूज़ कर रहे हैं। तो मैं एफ वन प्रेस करता हूँ। ये वैल्यूज़ हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, तो मैं पेज डाउन करता हूँ। यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जो भी वैल्यूज़ आपको वहाँ से रिट्रीव करनी है। तो ये हम कवर कर चुके हैं, मेनली इन्फॉर्मेशन आपको यहीं से मिलेगी। अब हम जो डिस्कस करें वो है QAUDLVL2, which means security auditing level extension. This system value is required when more than sixteen auditing values are needed. तो जब भी 16 से ज़्यादा वैल्यूज चाहिए होगी तो सिक्योरिटी ऑडिटिंग लेवल का एक्सटेंशन है ये। ठीक है, 16 से ज़्यादा ऑडिटिंग वैल्यूज जब ज़रूरत है तो हम ये पास करेंगे। Specifying audit level two as an as one of the values in the Q odd level system will uh, will cause the system to also look for the auditing values in the Q odd level 2 system value. ठीक है, इसके कुछ एक्सपेक्टेड आउटपुट ये हैं: star none, no auditing values are contained in the system, star A N T E V N T E V T which means attention event are audited. तो इस तरह से आपको यहाँ पे बहुत सारी वैल्यूज मिलेगी, create, delete, job based, network, C L U, net U D P. तो ये जो जो भी वैल्यूज आप यहाँ से आपको आउटपुट में मिलती है वो आप डायरेक्टली यहाँ पर रेफर करके समझ सकते हो कि क्या वैल्यू हमारे को वहाँ से सिस्टम ने जनरेट किया। ठीक है, सेकेंड वैल्यू हम जो डिस्कस करने वाले वो है QAUTOCFG, जिसका मीनिंग है automatic device configuration indicator. Changes made to the system will value will take immediately. तो बेसिकली ये क्या करेगा, आपको बताएगा कि ऑटोमेटिक डिवाइस कॉन्फ़िगरेशन का इंडिकेटर है जो आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देगा। जैसे ज़ीरो का मीनिंग होगा कि ऑटो कॉन्फ़िगरेशन इज ऑफ, अगर ज़ीरो मिला तो ऑटो कॉन्फ़िगरेशन ऑफ है, अगर वन मिला तो ऑटो कॉन्फ़िगरेशन ऑन है। तो ये इन्फॉर्मेशन हमारे को यहाँ से मिलती है। ठीक है, उसके बाद में हम डिस्कस कर रहे हैं थर्ड वैल्यू जो हमारे पास है आर एम टी। तो इसके लिए एफ फोर आपको प्रेस करना है, एफ वन वापस से, और यहाँ से हम बॉटम पे जाके उस वेरिएबल को देखेंगे।
ये पेज डाउन करना, page down C F G R M T. अब हम देख रहे हैं ये वाला QAUTORMT, ये हम बाद में कवर करेंगे इसके नेक्स्ट सेशन में। इसमें हम देख रहे हैं QAUTORMT, जिसका मीनिंग है automatic configuration for remote controllers. यहाँ पे भी मीनिंग ये होता है कि अगर ज़ीरो है तो कॉन्फ़िगरेशन ऑफ है और वन है तो ऑटो कॉन्फ़िगरेशन ऑन है। तो यहाँ से हमारे को पूरा डिस्क्रिप्शन मिल गया कि कौन सी वैल्यूज़ क्या क्या आउटपुट रिटर्न कर सकती है और उसका क्या इन्फॉर्मेशन होता है। तो अब हम सिंपल उस वैल्यू को कॉपी करेंगे जो भी हमारे को रिक्वायर्ड है और साथ में वो वेरिएबल पास करेंगे जहाँ पे हमारे को उसको स्टोर करना है। इतना करने के बाद में जैसे ये लाइन एग्जीक्यूट होंगी तो हमारे को तीनों वैल्यूज़ हमारे प्रोग्राम में मिल जाएगी। अब डेमो पर्पस के लिए हम क्या कर रहे हैं, उन सभी वैल्यूज़ को प्रिंट कर रहे हैं। तो मैंने यूज़ किया S N D P G M S G command. S N D P G M S G लिख के आपको एफ फोर प्रेस करना है, यहाँ वो वेरिएबल पास करना है। ठीक है, तीनों वेरिएबल मैंने पास की, ये ऑलरेडी कैरेक्टर में थे तो हमें इसका कोई कन्वर्जन करने की नीड नहीं है। तो अब ये हो चुका है। अब इसको हम कंपाइल करके कॉल करके आउटपुट देखते हैं। कॉल किया मैंने, पहला आउटपुट हमारे को मिला not A V L, second मिला वन और थर्ड भी मिला वन। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, RTVSYSVAL command का यूज़ कर सकते हो। इस तरह की इन्फॉर्मेशन जैसे हमारे को चाहिए ऑडिटिंग से रिलेटेड, ऑटो कॉन्फ़िगरेशन देखना है हमें कि ऑन है या ऑफ है, या ऑटो रिमोट कंट्रोल कॉन्फ़िगरेशन देखना, तो सिंपल आप ये कमांड यूज़ कर सकते हो। फिर इसके फ्लैग के अकॉर्डिंग आप अपना लॉजिक डिज़ाइन कर सकते हो। तो आई होप ये आप लोगों को क्लियर होगा। इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.